हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड एंड वो है बैंक का टॉपिक। यस दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है जैसे जैसे 28 तारीख नज़दीक आ रही है, BANK STOCKS अगर आप लोग देखोगे, bank nifty देखोगे, प्रेशर का शिकार बने हुए हैं। बहुत ही ज़्यादा हम लोग को गिरावट वहाँ पे देखने को मिल रही है। सो इसी के चलते बहुत सारे लोग यहाँ पे पूछ रहे हैं क्या बैंक यहाँ पे बर्बाद हो जाएंगे, तो उसका भी जवाब मैं ज़रूर देना चाहूँगा, विथ प्रूफ देना चाहूँगा। उसी के साथ साथ कौन से बैंक्स हम लोगों ने यहाँ पे खरीदने चाहिए अगर गिरावट में मिलते हैं तो, जहाँ पे चांसेस कम है, हमारा रिस्क वहाँ पे कम रहेगा, फ्यूचर में वो अच्छे खासे रिटर्न दे पाएंगे, वो भी हम लोग बात करेंगे। एंड यहाँ पे हर एक बैंक के ऊपर मैं कुछ आप लोगों को यहाँ पे टिप्पणी देने वाला हूँ कि ऐसे बैंक में ये प्रॉब्लम है इसीलिए मैं अवॉइड करता हूँ, ये बैंक मुझे इसीलिए पसंद है क्योंकि इसमें ये हो चुका है। मेरी पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात करने वाला हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो आप फर्दर स्टडी कर सकते हो, अगर अच्छा नहीं लगे तो डिनाई कर सकते हो। बट वापस कहना चाहूँगा, प्लीज़ don't follow blindly, ये कभी भी आप लोगों ने ये गलती नहीं करनी चाहिए। ये एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है तो ये आप लोगों के लिए सीखने के लिए, ये मैं जो मुझे लगता है खुले दिल से मैं आपके सामने यहाँ पे रख लेता हूँ। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, SMKC channel में फर्स्ट टाइम विजिट किया तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट कर लेना। सो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप चाहो तो फ्री स्टॉक मार्केट क्लासेस इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगी। उसी के साथ साथ 3 वीडियोज़ यहाँ पे अपलोड हो चुकी है, तीनों वीडियो की लिंक मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। नोटिफिकेशन का इशू चल रहा है इसीलिए आप लोग चाहो तो इन वीडियोज़ को भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक के द्वारा देख सकते हो। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। अगर आप लोग यहाँ पे देखते हो, देखिए निफ्टी तो डाउन है, तो आप सभी लोगों को पता है प्रेशर का अगर शिकार बनता है पूरा मार्केट तो उसमें निफ्टी बैंक में तो हम लोग को सबसे ज़्यादा प्रेशर देखने को मिलेगा। मतलब आप देख सकते हो आज भी 3.41%, 3.5% भी अगर मैं बोल दूंगा तो गलत नहीं रहेगा। एंड मैंने इससे पहले भी जो वीडियो बनाया था आप लोगों को बता दिया कि 9 साल का रिकॉर्ड, यस दोस्तों 9 साल का रिकॉर्ड यहाँ पे ब्रेक हो चुका है कि मंथली एक्सपायरी में निफ्टी इतना कभी क्रैश नहीं हुआ था। मंथली एक्सपायरी में आप जितना भी डेटा निकाल लो 3.5% के आसपास कभी निफ्टी क्रैश नहीं होता, जो कि पहली बार, मतलब बैंक्स की बात कर रहा हूँ ऑब्वियसली निफ्टी बैंक की, तो इतना ये हम लोग को क्रैश होते हुए देखने को मिल रहा है। सो ओवरऑल मार्केट में प्रेशर एंड प्रेशर एक्सटर्नली हम लोग को देखने को मिल रहा है। अमेरिकन बाजार में कुछ हो रहा है, यूरोपियन मार्केट में कुछ हो रहा है, तो उसका प्रेशर हमारे ऊपर यहाँ पे बना हुआ है। एंड पूरे ग्लोबल के संकेत भी अगर आप देखोगे तो वो प्रेशर वाली हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। सो इसी के चलते यहाँ पे हम लोगों को बैंक में भी प्रेशर देखने को मिल रहा है। बट जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि 721 पॉइंट्स की अगर मैं बात करूँ तो इसमें वो जो गिरावट रहेगी वो 50% प्रेशर की वजह से रहेगी एंड अलग 50% जो मार्केट में 28 तारीख को जो चीज़ होने वाली है, आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट ने जो लास्ट टाइम जो इंटरेस्ट वेविंग से रिलेटेड, इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट से रिलेटेड जो केस चल रहा है यहाँ पे, उसका जो नेक्स्ट डेट दिया था मोरेटोरियम से रिलेटेड, जो कोर्ट का जो डिसीजन था वो 28 तारीख को उन्होंने आगे एडजॉर्न कर दिया था। सो अभी 28 तारीख को बताया जा रहा है कि शायद से फाइनल डिसीजन आ सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का खुद का ही ये कहना था कि हम लोग इस मैटर को ज़्यादा खींचना नहीं पसंद करते हैं। सो शायद से आप लोग उम्मीद रख सकते हो। 28 तारीख में आप लोगों को बताना चाहूँगा ये सोमवार का दिन है, मतलब जो भी कल कुछ होना है बैंक में ही होने वाला है। मतलब किसी को अगर कोई डिसीजन लेना है यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड, स्टॉक से रिलेटेड, यूजुअली फ्राइडे ये उनके लिए कल एक फुल फ्लेजेड डे रहने वाला है। उसके बाद सैटरडे संडे तो बंद रहेगा एंड मंडे के दिन जब बाजार खुलेंगे उसी दिन हम लोग को बैंक में अब बहुत बड़ी हलचल देखने को मिलने वाली है। सो इसी के चलते bank nifty में प्रेशर है। एंड बैंक में प्रेशर यूजुअली क्यों रहता है, क्योंकि देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट के इसके पहले भी जो डिसीजन थे वो हम लोगों ने देखा था कि बैंकिंग के फेवर में नहीं थे। मतलब जैसे अगर हम लोग बात करें वो NPAs नहीं रिकॉग्नाइज कर सकते, उसी के साथ साथ अगर कोई डिफ़ॉल्ट करता है तो वो भी उनके अगर एक्शंस नहीं ले सकते, प्रेशर नहीं डाल सकते, उनको पूरा प्रोटेक्शन, जो बोरोवर्स है उनको पूरा प्रोटेक्शन यहाँ पे हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ने उनको दिया है। सो अभी तक जितनी भी चीज़ें हुई है ये एक्सपर्ट के द्वारा ये सारी चीज़ें सामने आ रही है कि बैंक्स के फेवर में अभी तक एज सच कोई डिसीजन देखने को नहीं मिला है। सो अगर 28 तारीख को अगर कोई फैसला अगर बैंक्स के अगेंस्ट आ जाता है सो वो बहुत ही बड़ा डैमेज हो सकता है, क्योंकि RBI ने चेतावनी पहले ही दे दी है कि जो डैमेज रहेगा बैंकिंग सिस्टम के ऊपर वो बहुत बड़ा गहरा हो सकता है। कुछ बैंक ऐसे रहेंगे जो कि उस प्रेशर को झेल पाएंगे, बट कुछ बैंक ऐसे रहेंगे जिनके लिए वो बहुत ही ख़राब स्थिति हो सकती है। मैं वापस बात कर रहा हूँ कि बैंक यहाँ पे डूबेंगे नहीं। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि डूबेंगे, तो ऐसा इतना आसान नहीं है डूबना। बैंक यहाँ पे ज़रूर रहेंगे, बैंक के पास बहुत ज़्यादा पैसा भी रहता है, बट हम लोग कह सकते हैं जो कि रिटर्न्स की, मैं Stock Market की बात कर रहा हूँ, तो हम लोग रिटर्न्स की बात करें तो वो हम लोगों को देखने को नहीं मिलेंगे। यूजुअली पब्लिक सेक्टर बैंक देख लेना, जो गवर्नमेंट के बैंक्स जो रहते हैं, अगर मैं आपको यहाँ पे इंडाइसिस में लेके आऊँ तो आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे दो टाइप्स के बैंक रहते हैं, एक गवर्नमेंट एंड एक पब्लिक, मतलब government private and government bank. So PSU bank अगर आप लोग देखोगे तो ये सिर्फ ऐसा लगता है कि वेंटिलेटर के ऊपर चल रहे हैं। वेंटिलेटर मतलब कैसे रहता है कि बॉडी सिर्फ जिंदा रहती है बट कोई मूवमेंट नहीं रहता, यूजुअली मैं बात करूँ। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सारे बैंक्स रहेंगे तो जिंदा, बट कोई रिटर्न्स की गुंजाइश नहीं। इससे अच्छा तो उनके एफडीज़ में आप रखोगे तो पैसा मिलता है। एंड बहुत सारे लोगों को अभी ये बात प्रूफ भी हो चुकी है। आप लोग देख सकते हैं अच्छे से अच्छी बैंक इसकी कौन सी है, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इसका भी परफॉर्मेंस आप देखोगे पिछले 5 साल में कुछ भी नहीं है, ना के बराबर, राइट। एक ही रेंज में ऊपर नीचे ऊपर नीचे ट्रेड करता रहता है। प्राइवेट बैंक की बात करें तो कुछ ऐसे बैंक है जो कि हम लोग कह सकते हैं कि बहुत ही स्ट्रांग है। स्ट्रांग का मतलब ये नहीं कि गिरावट में ये स्टॉक दुगना कर देंगे आपका रिटर्न, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, बट ये कम गिरेंगे कंपैरिजन में। एंड सेकंड अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक स्टेबिलिटी भी रह सकती है, मतलब आप डर नहीं सकते कि चलो ये बैंक जिंदा रह सकते हैं, मतलब हम लोग को रिटर्न मिलेंगे। जिंदा रहना मतलब रिटर्न मिलेंगे। कुछ बैंक ऐसे हैं जिनके ऊपर हम लोग कह सकते हैं कि ऑलरेडी प्रेशर बना हुआ है। सो A to Z कौन से बैंक ऐसे हैं जो कि यहाँ पे सेफ है। सेफ है मतलब मैं ये वापस कह रहा हूँ कि इसको मिसलीडिंग स्टेटमेंट मत बना लेना, बहुत सारे लोग जल्दबाजी में होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बैंक डूब जाएंगे पैसा निकालो, ऐसा कुछ भी नहीं, सारे बैंक सुरक्षित है। मैं Stock Market की बात कर रहा हूँ कि कौन से बैंक में आप लोगों का पैसा लंबी अवधि तक फंसा रह सकता है, कि वो कमबैक करने के लिए शायद से बहुत टाइम ले सकता है। मैं इस पैटर्न से आपके सामने ये बात रख रहा हूँ। एंड कौन से ऐसे बैंक है जो गिरेंगे तो सही बट रिकवरी के साथ आप लोगों को अच्छे खासे रिटर्न दे पाएंगे। तो शुरुआत करेंगे यहाँ पे, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि सबसे पहले स्ट्रॉन्ग बैंक्स की, ऑब्वियसली यहाँ पे मैं पब्लिक बैंक की बात ही नहीं करने वाला हूँ तो इनको अवॉइड ही कर देना, यहाँ पे कोई दम ही नहीं है उनमें। तो सबसे पहले जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि स्ट्रॉन्ग बैंक कौन से ऐसे बैंक है जो कि मजबूत है, बैलेंस शीट स्ट्रॉन्ग है, इन्वेस्टर कल अगर मतलब बोलते हैं ना बैंक अगर कल फंड रेज करना चाहती है, पैसा लाना चाहती है, QIP लाना चाहती है तो ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा देंगे। तो ऐसे बैंक्स की मैं बात करूंगा। तो सबसे पहले हमेशा की तरह मेरा जो टोन रहता है आप सभी लोगों को पता है HDFC bank. HDFC bank बहुत ही सॉलिड है, सुपर है, टॉप 5 में आने वाला स्टॉक है। बैंकिंग सेक्टर की बात करें नंबर 1 बैंक है। इसका अर्थ ये नहीं, बहुत सारे लोग बोलते हैं सर ये HDFC bank 700 गया तो 400 गया तो, अगर ये 400 गया तो बाकी कॉम्पिटिटर्स क्या क्या होगा, ये भी आप लोग अंदाज़ा ज़रूर लगा लेना। सो HDFC bank ये स्ट्रॉन्गेस्ट बैंक में से यहाँ पे माना जाता है। रीज़न भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे दिखा दिए। सो मैं वापस कहना चाहूँगा, ये कोई आपके लिए रिकमेंडेशन नहीं, मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि अगर मार्केट गिरा तो मैं ज़रूर HDFC bank में छोटा छोटा क्वांटिटी उठाता रहूँगा। मार्केट अगर गिरता रहा तो जितना हो सके अपनी कैपेसिटी के हिसाब से, कुछ लोगों की 2 हो सकती है, कुछ लोगों की 20 हो सकती है, अपने हिसाब से HDFC bank को मैं ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेट करना यहाँ पे ज़रूर पसंद करने वाला हूँ। सो ये मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ, आप लोगों को जो सही लगता है आप यहाँ पे कर सकते हो। उसके बाद सेकंड स्ट्रॉन्ग बैंक है कोटक महिंद्रा। बहुत धीमा चलता है ये, मतलब 1800 के रेंज में भी बहुत सारे लोग अटके हुए हैं, बट स्टिल एक अश्योरिटी है कि बैंक आपको रिकवर करके ज़रूर देगा। मतलब इसके लॉन्ग रेंज के आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो ऐसा हिस्ट्री में भी हो चुका है कि बहुत सारे लोग अटके हुए थे। सो जिन लोगों ने पेशेंस के साथ, वक्त के साथ होल्डिंग दिखाई, होल्ड किया, ज़रूर उनको रिटर्न मिले हैं। सो इस वक्त का भी सिचुएशन वर्स्ट है, आप लोग देख सकते हो। तो कोटक महिंद्रा बैंक ये प्रेशर में रह सकता है, होने के लिए क्या 500 भी आ सकता है, बट रिकवर होके आपका रिटर्न आप लोगों को ज़रूर मिल सकता है, ये ऐसा मुझे लगता है। तो इसीलिए कोटक महिंद्रा बैंक भी मेरे रडार पे है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो रिस्क तो ज़रूर है, बट यहाँ पे मैं ज़रूर इस बैंक को बहुत ज़्यादा, फिलहाल तो ये मेरा फेवरेट है ऐसा मैं सीधा बोलना चाहूँगा। अगर कुछ हो गया तो डेफिनेटली नुकसान भी मुझे ही होने वाला है। सो ICICI bank, इसके ऊपर भी मेरा बहुत ज़्यादा फोकस है। दुनिया भर के आप सभी लोग पता है बड़े बड़े रिसर्चर्स को भी ICICI bank favourite लगता है, उन्होंने भी बैंक की कॉलिंग यहाँ पे दी है। सो ICICI bank के ऊपर भी मेरा नज़र यहाँ पे बहुत ही स्ट्रांगली रहने वाला है। जब कोविड नहीं था ये 550 तक बहुत शानदार रिटर्न दे चुका था, मुझे लगा था कि ये 1000 तक जरूर जाएगा क्योंकि परफॉर्मेंस अच्छा था। कोविड की वजह से अभी 330 के आसपास आ चुका है। सो ये तीन बैंक मुझे बहुत ही स्ट्रांग नज़र आते हैं। उसी के साथ साथ अगर आपको चौथा नंबर का बैंक अगर आप चाहते हो तो एक्सिस बैंक के साथ भी जा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट टॉप 3 पिक करना है तो जो मैंने पहले 3 बताए वो मेरे पिक है। किसी का एक्सिस बैंक भी हो सकता है फर्स्ट, उसके बाद कोटक हो सकता है, HDFC, हर एक का अपना अपना नजरिया होता है, राइट। सो आप लोगों के लिए ये यहाँ पे मैंने बता दिया है। उसके बाद यहाँ पे INDUSIND bank, INDUSIND bank आप सभी लोगों को पता है 1180, 1000, ये जो लेवल है इसके ऊपर मैं एग्जिट ऑलरेडी कर चुका हूँ पूरा कंप्लीट। यहाँ पे 50% बुक किया था, नेक्स्ट 50% यहाँ पे 1000 पे बुक किया था, क्योंकि INDUSIND BANK का चार्ट पैटर्न डाउन ट्रेंड में था। पहले 2000 से मेरा बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था, नुकसान मतलब प्रॉफिट में ही निकला, बट अच्छा खासा नुकसान मतलब प्रॉफिट कमाने वाला था, चला गया। कोई बात नहीं, लॉन्ग टर्म का निवेशक हूँ तो 10 में से 4 तो गलत जाएंगे, बट 6 में ज़बरदस्त प्रॉफिट मिल रहा है। तो INDUSIND BANK की सबसे बड़ी कमजोरी है वोडाफोन आइडिया। बहुत ज़्यादा पैसा आप सभी लोगों को पता है देखे रखे हुए। जब जब वोडाफोन आइडिया स्ट्रगल करेगा, INDUSIND BANK भी नीचे जाते हुए देखने को मिलेगा। एंड आप देख सकते हो जो स्ट्रगलिंग वाले बैंक होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा बिकवाली होती है, क्योंकि वहाँ पे रिकवरी के चांसेस कम होते हैं। तो इसलिए देख लेना ये कितना 8% के आसपास गिरा है, 7.75% के आसपास। सो बीच में ये जंप करता है तो बहुत सारे लोग पूछते हैं सर क्या आपका मन बदल गया? तो मैंने एक बार बोल दिया कि मैं नहीं खरीदूंगा तो नहीं, चाहे इसके बाद वो कितना भी भागे, जब तक सारी चीज़ें क्लियर नहीं होती तब तक मैं इसको अवॉइड करना ही पसंद करता हूँ। आपको जो सही लगता है आप लोग ज़रूर कर लेना। उसके बाद अगर मैं बात करूँ BANDHAN BANK, BANDHAN BANK की भी सिचुएशन सेम है, ख़राब नहीं है, बट जब भी मार्केट में सेल ऑफ हो जाता है तो ये बैंक्स रडार में आ जाती है, इनके ऊपर हम लोगों को ज़्यादा बिकवाली देखने को मिलती है। बैंक ज़बरदस्त है, बट जो मैंने टॉप पिक किए हैं मैं उन्हीं में रहना पसंद करता हूँ। उसके बाद RBL bank, same story, जब भी प्रेशर आ जाता है IndusInd bank, RBL bank, Bandhan bank, इनमें ज़बरदस्त हम लोगों को प्रेशर देखने को मिल जाता है, तो इसीलिए मैं अवॉइड करता हूँ। बाकी अगर आप लोगों को ठीक लगे तो आप लोग ज़रूर इनके बारे में कंटिन्यूएशन में यहाँ पे विचार कर सकते हो। दोस्तों उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कुछ लिखा है रिस्की। रिस्की मतलब ये बैंक फंडामेंटली अगर मैं बात करूँ, देखिए मैं किसके हिसाब से बोलता हूँ, मैंने कंपनी के रिजल्ट्स पढ़े हैं, राइट, बैलेंस शीट देखिए, इसके हिसाब से मैं इतना ही बोल सकता हूँ, बट है तो रिस्की। मतलब कौन सी ऐसी बैंक है जो कि रिस्की है बट स्टिल आप लोग जरूर फोकस रख सकते हो, वो है फेडरल बैंक। अभी पूरा मार्केट गिरेगा तो फेडरल बैंक भी गिरेगा। अगर देखा जाए तो इनके रिजल्ट बहुत ही अट्रैक्टिव थे, प्रोविजनिंग भी उन्होंने ज़्यादा करके रखी थी, उसके बावजूद इनको प्रॉफिट हो रहा था। सो फेडरल बैंक के ऊपर मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि आप लोग अभी देख लें। प्रॉब्लम क्या होता है, जैसे मैंने बोला कि चलो ये भी ठीक है मैं बाइंग करके यहाँ पे चलता हूँ, बट मेरा इन्वेस्टमेंट बहुत छोटा होता है एंड अमाउंट कम है, इसलिए अपना ज़्यादा एक्सपोजर इधर मत लगा लेना क्योंकि ये रिस्की है। मैंने पहले ही वर्ड्स आप लोगों को दिखा दिए हैं, राइट। सो फेडरल बैंक मुझे रिस्की में अगर कोई पिक लेना है बैंकिंग में तो मैं ज़रूर इसके ऊपर विचार करते रहता हूँ। उसी के साथ साथ बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं IDFC first bank, तो वो मुझे पसंद नहीं है, वो भी वोडाफोन आइडिया की वजह से अटका हुआ है बैंक है। 50% उन्होंने प्रोविजनिंग जरूर की है बट 50% स्टिल बाकी है। सो IDFC first, IndusInd bank, ये वोडाफोन आइडिया की वजह से बोलते हैं ना तलवार लटक रही है उनके ऊपर, तो एक डेंजरस बात है जो कि मैं आपको बता चुका हूँ। और भी अलग अलग बैंक है जो कि मैंने कवर नहीं किए। मेरा पिक है स्ट्रॉन्ग बैंक में रहना, एंड इसके पीछे का रीज़न बहुत सिंपल है कि अगर ये स्ट्रॉन्ग बैंक कल आधे भी हो गए सो ये बाकी इनके जो कॉम्पिटिटर है मतलब वो तो 1/4 ही हो जाएंगे, इतना मतलब उनकी हालत ख़राब होगी। सो स्ट्रॉन्ग बैंक में अगर आप रहते हो तो आपके चांसेस ज़्यादा रहते कि आप लोग वहाँ पे अच्छा खासा रिकवरी के साथ रिटर्न कमा पाओ।
और दोस्तों आखिरी में जैसे मैंने पहले बोल दिया कि स्ट्रॉन्ग बैंक बता दिए, उसके बाद रिस्की वाले बता दिए एंड उसके बाद very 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 risky dangerous bank, but still मैं उसमें छोटा छोटा इन्वेस्टमेंट करते रहता हूँ, वो एक बैंक बताने वाला हूँ। वापस कहना चाहूँगा, इतनी बार डेंजर मैंने बता दिया, सो संभाल के रहना। एंड वो बैंक है आप लोग के सामने आ चुका है AU small finance bank. Ujjivan small finance सुना है तो उसमें मैं निवेश नहीं करता हूँ, मैं AU small finance bank में छोटा छोटा इन्वेस्टमेंट करता हूँ। बहुत रिस्की है, नाम में ही सब कुछ लिखा है कि स्मॉल फाइनेंस बैंक है, सो संभाल के रहना। ये कुछ मैंने अपने पिक्स आपके सामने यहाँ पे रखे हुए हैं। सो बहुत सारे बैंक है जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, बट मेरी तरफ से मैंने आप लोगों को बता दिया 3 स्ट्रॉन्ग बैंक, HDFC, Kotak, ICICI है, एक रिस्की बैंक जो है फेडरल बैंक एंड एक बहुत risky bank, very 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 risky very dangerous AU small finance bank. So इस प्रकार के 5 बैंक मैंने आप लोगों को आपके सामने यहाँ पे रख दिए हैं। वापस कहना चाहूँगा ये वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ से रिलेटेड है, बहुत सारे लोग जोश में आ जाते हैं, ऐसा कभी भी नहीं करना है, आप लोगों को यहाँ पे सीखना है, आपको जो सही लगता है आप वहाँ पे एक्शन ले लेना। सो फिलहाल वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा एंड वापस कहना चाहता हूँ दोस्तों, ये इतनी बार मुझे बोलना इसलिए पड़ता है क्योंकि रिटेल निवेशक यूजुअली जोश में आके होश गवा बैठते हैं कि संभाल के रहना। इसमें भी अगर आपको कोई पेनी स्टॉक ऐड करना है बैंक से रिलेटेड, अगर कोई अच्छा है तो YES BANK के लिए भी आप जा सकते हो क्योंकि वो सिक्योर्ड हो चुका है, राइट। तो यही बैंक है जिनके ऊपर आप चाहो तो नज़र रख सकते हो। सो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।